वालो फैंड वालकुम चूंड अपिसोर ऑफ बॉलीवूद दिस वीक नाइन देज तो गो साइरा नरसीमा रेड़ी वर्स वार बैटल हज जस बीगन वेल अभी से जो कश्मकश और जद्दो जहद इसके स्क्रीन काउंट को लेकर होगी वह एक एतियासिक होगी दोनों फिल् सिनारियो हम लोगों ने देखें लेकिन यहां पर दो तगडी फिल्में हैं दो हट्टी कटी फिल्में हैं एक फिल्म ऐसी है जहां पर इस सदी के बड़े बड़े स्थार्ज यानि कि रिटिक व्रॉशन वर्सिस टाइकर श्रॉफ है और दूसरे में मेगा स्था चीरन जी भी है नमीता बच्चन उनके इंडस्ट्री यानि के साउठ इंडस्ट्री के बड़े बड़े स्थार्ट्थ जाओ किच्चा सुधिपो विज्य सेटूपति हो यह हो अब यह दोनों फिल्मों के पत्ते खुल चुके हैं इनके ट्वेलाश भी आ चुके हैं प्रमोशन माठी की फिल्म में देखेंगे आज की एपिसोड बताने वाला हूं वह मैं सिर्फ वर्जन का बताऊंगा क्या हिए यह कभी नाशनल लेवल पर डिस्क्रींग नहीं किया जाता और साउस में उनके हिसाब से स्क्रीन मिल जाते हैं एक स्क्रीन पर कितने शोज होंगे इस पर भी कोई रोक नहीं होती है साउथ इंडिया में स्पेशली आंध्रपदेश तेलंगा ना क्या इवन करनाटा का बेंगलूरू स्पेशल पर्मिशन रिटन फॉम पुलीज के वह सुबा के तीन बज़े से लेकर स्पेशल शोज कंड़क करते हैं दस बज़े तक वहां पर अपने ऐसा नौ से बारा का हिसाब या बारा से तीन का हिसाब नहीं होता साउथ इंडिया में सिंगल स्क्रीन सिनमा ओपन अट 10 a.m इस प्रकार के उनके शोज रहते हैं लेकिन रिटन परमिशन लेकर पुलीज की लोग मौनिंग शोज याने के 3 a.m. 4 a.m. 5 a.m. इस प्रकार के भी शोज रखते हैं साउथ के स्क्रीन काउन वताने की यूनों अभी मैं पोजिशन में नहीं हूं नौ दिन पहले लेकिन जाने के अनील थढ़ानी साहिरा नरसीमा रेड़ी को नों हिंदी वर्जन में निकालने वाला याने के एक्जिबिट डिस्ट्रिबूट करने वाला है तो गयाईस जब डिस्ट्रिबूटर अनील थढ़ानी हो तो किस प्रकार से वह स्क्रीन ले लेगा यह आप और मैं सब जानते हैं अब यह कोई के घ्ली हे तो हैं नहीं कि यहाँ पर जो एक्टर है उसको लोग जानते नहीं है यह साइरने रर्षिबूटरी वर्जन लोगों को मंते हैं यह वेरी सीरियस उन दिन दिन और इस सिंगर स्क्रीन थेटर्स फॉर इस हिंदी वर्जिन यस मेरा भाई पीपल आस्टाइट गिविंग इट अब बात करें अभी वार की तो यश्राज को मिनिमम तो मिनिमम चार हजार छेशो से पांच हजार स्क्रीन चाह लेकिन इसके हिंदी वर्जिन में उनको तक्रिवन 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 4600 स्क्रीन चाहिए और उनको मिलेंगे भी इतना मैं आपको बोल नौ दिन पहले इस प्रकार का हिसाव है लेकिन मैं आपको बहुत बड़ी न्यूस देना चाहता हूं वार के पास अभी से अभी से वार ने उनकी हिट्टेवी एग्जीबिटर्स है उन्हें 3400 स्क्रीन अल्रेडी बुक कर लिये वो तो ट्राइक कर रहे है यह फिर्म वाले है उनको कुछ हद तक सक्सेस भी हाथ लग रही है लेकिन वार के जो एग्जीबिटर्स है उन्होंने 3400 स्क्रीन दे दिये है और अ अब लोग को अभी रिलीस को अल्मोस्ट दिन बाकी और लोग ने प्रमोशन फुल जुप फोस्ट में शुरू भी नहीं रितिक अभी बस नच पल यह गया है इस कदर का बज इस फिल्म में वेरी ओनेशली स्पीकिंग सायरा नर्सीमा रेटी का जो बज है साउथ इंडिया मे आप सब लोग अगरी करो मेरीा लेकिन इस फिल्म को लेना बहुत बड़ी इनो बीमा कूफी यह फिल्म जो इसका असली है वो देखने बाद ही पर चलेगा लेकिन फिल्म हल्के में नहीं ले जा सकती है एक्जीबीटर की स्क्रीनिंग् सब्सुर्टीरriend को दे水 अगर इस इन इस फिल्म के लिए एग्जिबिटर्स कुछ धलकियां देख लें फिल्म की या फिर 30-40 मिनिट की असे रमेंबर संजू की एग्जिबिटर स्क्रीनिंग रखी गई थी साउथ इंडिया थेटर्स के लिए वहाँ पर पब्लिक बाहर आई थी साउथ इंडियां के इस इस फिल्म मिनिमंग यहां पर पचास दिन चली और वही हुआ था संजू विकेम एन आल टाइम ब्लॉक बस्टर अगर साया थी स्क्रीनिंग में भी यह रिस्पॉंस आता है देन अनिल थड़ानी को 2300 स्क्रीन मिलने में मुश्किल नहीं होगी लेकिन गाइस सबसे बड स्क्रीन मिलें यानि कि हिसाब यह रहेगा कि साया थी साउथ में स्क्रीन कब्जा करेगा करेगा नौर्थ में भी 2000 लेकर वह अपनी रफ्तार आगे बढ़ाए बहुत ही ट्रिकी सिचुएशन है इस टाइम आसान नहीं होगा स्क्रीन लेना लेकिन यश्राज को मैं जानता ह आप जो तूफान है और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो इस सारी जानकारी पकी इंफॉर्मेशन ओफिशन इंफॉर्मेशन विल यूट इस जास्ट अडे बिफोर रिलीस ठीक है बॉक्स प्रेडिक्शन यह सब हम करते रहेंगे जैसे बस आते रहेगा लेकिन दब में स्क्री कीजिए ओंदे फीडिक लिए सब्सक्राइब में नस इस दो शीजर आ खहर इस सेब्सक्राइब थे चीजिए बन कोई खाता है वैद गया मैंट कर दोवय।